नमस्कार दोस्तों, अगर आप force gurkha या फिर महिंद्रा थार के बीच में कंफ्यूज है कि कौन सी गाड़ी लेनी ज़्यादा बेटर रहेगी तो इस वीडियो को एंड तक देखें, आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं इंजन के बारे में। दोनों के इंजन में ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन जो पावर आउटपुट है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। force gurkha के अंदर आता है 2.2 लीटर का डीजल इंजन CRD। उसका जो पावर आउटपुट है वो है 140 HP at 3800 RPM, 321 Nm torque जो देता है 1600 RPM से लेकर 2400 RPM तक। अब बात करते हैं महिंद्रा थार की। महिंद्रा थार के अंदर 2.5 लीटर का CRD engine आता है, जिसका पावर आउटपुट है 107 HP at 3800 RPM, 247 Nm torque जो मिलता है 1800 RPM से लेकर 2400 RPM के बीच में। दोनों के अंदर 5 स्पीड मैनुअल गियर है। force gurkha की जो छत है वो आती है पूरी की पूरी मेटालिक हार्ड टॉप की विद इंसुलेशन, लेकिन महिंद्रा थार की जो छत आती है वो आती है सॉफ्ट टॉप के साथ without any kind of insulation. यहाँ पर महिंद्रा थार थोड़ी पीछे रह जाती है। इंजन के मामले में देखा जाए तो इंजन का मुकाबला बराबर बराबर का है ऑलमोस्ट, थोड़ी बहुत पावर का आउटपुट थोड़ा अलग अलग है। लेकिन डिफरेंस कहाँ पड़ता है? डिफरेंस ये पड़ता है कि जो force gurkha का वेट है वो है 2050 किलोज और वहीं पर महिंद्रा थार का जो वेट है वो है 1750 किलोज। तो यहाँ पर महिंद्रा थार एक डेफिनेटली विनर है, क्योंकि जितनी ज़्यादा लाइट वेट गाड़ी होगी उतना जो आउटपुट दे रहा है इंजन उसका इस्तेमाल कर पाएगी। जैसे कि कोई भी क्लाइंबिंग एरिया होगा वहाँ पर महिंद्रा थार आराम से निकल जाएगी, कोई भी लूज ग्रेवल वाला एरिया होगा, लेकिन force gurkha को थोड़ी सी दिक्कत होने वाली है क्योंकि हैवी वेट की वजह से टायर स्लिप करेंगे। इंडिया में सिर्फ force gurkha ही गाड़ी है जिसके अंदर मैनुअल डिफरेंशियल लॉक आते हैं। जी हाँ, पहले आते थे महिंद्रा थार के अंदर, वो गाड़ी से निकल के टायर के अंदर से घुमाना पड़ता था, लेकिन आज के टाइम पे महिंद्रा थार के अंदर ऑटोमेटिक रियर डिफरेंशियल लॉक आता है। force gurkha के अंदर दोनों फ्रंट और रियर के लिए मैनुअल डिफरेंशियल लॉक आता है, लेकिन उनको ऑन करना और ऑफ करना एक दिक्कत वाला काम है। वहीं पर महिंद्रा थार के अंदर ऑटोमेटिक डिफरेंशियल लॉक है जो टायर्स का 100 RPM के बाद ही ऑटोमेटिक लॉक होता है। लेकिन यहाँ पर दिक्कत क्या है कि उस स्पीड को मेंटेन करना थोड़ा सा दिक्कत वाला काम है और गाड़ी खुद ही डिसाइड करती है कब डिफरेंशियल लॉक को ऑन करना है और कब इसको ऑफ करना है। इस गाड़ी में फ्रंट में डिफरेंशियल लॉक नहीं आता, सिर्फ रियर में आता है। उसके बाद जो इनका लेंथ एंड विड्थ और हाइट है इसका चार्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। लेकिन जो ग्राउंड क्लियरेंस गुरखा की है वो 10 mm थोड़ी ज़्यादा है महिंद्रा थार से। गुरखा की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 210 mm और महिंद्रा थार की है 200 mm। वहीं पर force gurkha का जो अप्रोच एंगल है 44 डिग्री है, महिंद्रा थार का भी 44 डिग्री है, लेकिन force gurkha का डिपार्चर एंगल वो है 40 डिग्री, वहीं पर महिंद्रा थार का जो डिपार्चर एंगल है वो है 27 डिग्री, बहुत कम है। force gurkha का जो रैंप ओवर एंगल है वो है 30 डिग्री, वहीं पर महिंद्रा थार का रैंप ओवर एंगल है 15 डिग्री। force gurkha की जो गाड़ी है वो कंपनी फिटेड स्नॉकल के साथ आती है, यानी इसकी जो एयर इनटेक कैपेसिटी है वो है 510 मिलीमीटर तक। वहीं पर महिंद्रा थार की जो वाटर कैपेसिटी है वो 240 mm के पास है। अब बात करते हैं force gurkha के सस्पेंशन की। force gurkha में फ्रंट में और रियर में दोनों जगह पे कॉइल स्प्रिंग सस्पेंशन आते हैं। वहीं पर महिंद्रा थार में सिर्फ फ्रंट में आता है ये सस्पेंशन, रियर में लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन आता है। तो force gurkha जब रोड्स पे चलेगी तो काफ़ी बेटर फील करेगी ब्रेकर्स के ऊपर, जर्क्स के ऊपर। लेकिन वहीं पर महिंद्रा थार फ्रंट आराम से सॉफ्टली निकल जाएगा, लेकिन जो रियर रहेगा वो पूरा बम्पी रहेगा। force gurkha का जो इंजन है एक हार्ड टॉप होने के बाद भी हाई स्पीड के ऊपर काफ़ी नॉइज करता है। वहीं पर महिंद्रा थार का इंजन हाई स्पीड पर जाने के बाद इतनी आवाज़ नहीं करता, काफ़ी स्मूथली रन करता है। force gurkha का जो स्टीयरिंग है काफ़ी हद तक ट्रक्स की तरह है, लेकिन महिंद्रा थार का जो स्टीयरिंग काफ़ी हद तक SUV की तरह है। force gurkha की जो सीटिंग हाइट है वो थोड़ी सी ऊपर है महिंद्रा थार से, तो जो विजिबिलिटी एरिया है force gurkha का वो काफ़ी अच्छा है। और वहीं पर महिंद्रा थार की जो हाइट है वो काफ़ी कम होने की वजह से महिंद्रा थार force gurkha के सामने छोटी लगती है, लेकिन महिंद्रा थार की जो लुक है वो जीप लुक है प्रॉपर, तो force gurkha उस मामले में थोड़ी पीछे हो जाती है। बट कस्टमाइजेशन के मामले में आप force gurkha को जी वैगन बना सकते हैं और महिंद्रा थार को जीप रैंगलर बना सकते हैं। अब वो आप पे डिपेंड करता है आपको जी वैगन पसंद है या जीप रैंगलर पसंद है। force gurkha का जो क्लच है वो थोड़ा सा हैवी है महिंद्रा थार के कंपैरिजन में। force gurkha का क्लच इतना हैवी भी नहीं है कि आपको ट्रक वाली फीलिंग आए, और महिंद्रा थार का क्लच इतना लाइट भी नहीं है कि आपको कार वाली फीलिंग आए। force gurkha के अंदर फोर लॉ का ऑप्शन नहीं है, लेकिन उसके अंदर एक क्रॉल फंक्शन है, यानी कि गाड़ी ऑटोमेटिकली डिसाइड कर लेगी कि इसको क्रॉल में जाना है, और वो 800 RPM के अंदर 293 NM torque provide करेगी, जो कि बहुत अच्छा है इतनी बड़ी गाड़ी को पुल करने के लिए। force gurkha के जो गियर्स हैं वो इतने स्मूथ नहीं है जितने महिंद्रा थार के हैं। अगर महिंद्रा थार का क्लच अच्छे से यूज़ किया जाए तो महिंद्रा थार का जो गियर शिफ्ट है वो काफ़ी अच्छा है। वहीं पर force gurkha का क्लच इतना लाइट नहीं है, तो गियर शिफ्टिंग थोड़ी सी दिक्कत वाली चीज़ है। अब इंटीरियर्स में देखा जाए, force gurkha का जो डैशबोर्ड है वो एक कमर्शियल व्हीकल की तरह दिखाई देता है, लेकिन जो महिंद्रा थार का डैशबोर्ड है वो थोड़ा सा उसके कंपैरिजन में देखा जाए थोड़ा सा प्रीमियम है, थोड़ा सा अच्छा दिखने वाला है, और थोड़ा सा कलर डाला हुआ है इसके अंदर, थोड़ा सा मैच किया हुआ है, थोड़ा सा बेटर दिखता है। force gurkha की जो सीट्स हैं वो महिंद्रा थार से ज़्यादा बेटर है as comparison to comfort wise देखा जाए तो। force gurkha में चढ़ने के लिए ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं और एक डेड पेडल दिया गया है। वहीं पर महिंद्रा थार के अंदर ना ग्रैब हैंडल दिया गया है ना ही डेड पेडल दिया गया है, जिसकी वजह से आपको थोड़ा चढ़ने उतरने में परेशानी हो सकती है। force gurkha एक 8 सीटर गाड़ी है, यानी कि पीछे 6 लोग आगे 2 लोग बैठ सकते हैं। वहीं पर महिंद्रा थार एक 6 सीटर गाड़ी, पीछे 4 लोग आगे 2 लोग। अब force gurkha की लेंथ ज़्यादा होने की वजह से उसमें काफ़ी स्पेस है पीछे की तरफ, वहीं पर महिंद्रा थार के अंदर इतना ज़्यादा स्पेस है नहीं। अब मेरा कंक्लूजन क्या कहता है, अगर मुझे force gurkha और महिंद्रा थार के बीच में चूज़ करना होता, देखिए महिंद्रा थार का बेशक प्राइस 10 लाख के आसपास हो ऑन रोड और force gurkha का प्राइस 13 लाख के आसपास हो, लेकिन अगर हम महिंद्रा थार के ऊपर एक्स्ट्रा 2 से 3 लाख रुपए खर्च कर सकें तो उसमें एक हार्ड टॉप मिल जाएगा, एक स्नॉकल मिल जाएगा हमको, एक ग्रैब हैंडल मिल जाएगा हमको, एक अच्छी सीटिंग अरेंजमेंट मिल जाएगी हमको, प्लस उसके जो रियर सस्पेंशन उसको भी चेंज किया जा सकता है। और फिर force gurkha के प्राइस के हिसाब से उतना खर्च करके महिंद्रा थार को बराबर लेके आया जाए तब सबसे बेटर पैकेज रहेगा महिंद्रा थार, क्योंकि महिंद्रा थार की जो रोड प्रेजेंस है वो force gurkha की नहीं है। बेशक आप force gurkha को स्टॉक कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं और महिंद्रा थार को नहीं यूज़ कर सकते ऑन सिटी रोड्स और ऑन हाईवेज, बट अगर आप 2-3 लाख रुपए खर्च कर सकते हैं महिंद्रा थार के ऊपर तो वो आपको थोड़ा सा बेटर पैकेज मिलेगा। बट आपको अगर फ्रंट फेसिंग सीट चाहिए तो पीछे का लगेज स्पेस आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, जो force gurkha में नहीं होता। बट मैं मानता हूँ कि अगर आप महिंद्रा थार ले रहे हैं तो वो आप शौक के लिए ले रहे हैं, फैमिली को घुमाने के लिए नहीं ले रहे हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।